वंदे मातरम। आज हम देखते हैं इंडस्ट्रियल स्थानीकरण विश्लेषण का जो औद्योगिक अर्थशास्त्र में आता है। ये इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और एक क्या होता है? देखिए, सबसे पहले अगर मान लीजिए हमने इसके पहले दिया देखा है कास्ट बेनिफिट एनालिसिस वगैरह, उसमें उसको माध्यम से, उसके माध्यम से जैसे नगद प्रवाह विश्लेषण विश्लेषण किया किसी निवेशक ने, उसके बाद फिर कास्ट बेनिफिट एनालिसिस किया उस नगद प्रवाह विश्लेषण का, सारी चीज़ें देखने के बाद अब उसे पता चल गया है कि अगर वो परियोजना में निवेश करे तो उसको लाभ होगा, ठीक है, तो वो करेगा, वो निवेश करेगा। अब निवेश करने के लिए अब वो जगह ढूंढ रहा है कि which place is better for me, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी है कि आप किस जगह पे आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वहाँ की कैसी आर्थिक संरचना कैसी है, राजनीतिक व्यवस्था कैसी है, कौन सी चीज़ वहाँ पे संस्कृति डोमिनेट कर रही है या फिर वर्केबल कैपेसिटी डोमिनेट कर रही है, क्या डोमिनेट कर रहा है वहाँ पे, कच्चा माल वहाँ पे उपलब्ध है कि नहीं, वहाँ पे मजदूर है कि नहीं, ये सारी चीज़ों को उसे देखना ज़रूरी है कि किस जगह, इस सारी चीज़ों को देखना ज़रूरी है कि हम किस स्थान पे इंडस्ट्री को बैठाएं, किस स्थान पे इंडस्ट्री को इंस्टॉल करें, where we can gain a more benefit, because his motive is benefit. Okay, तो अब देखिए वो किस प्रकार से कार्य करता है और इसके बारे में वो सोचता है कि कहाँ करें या क्या करें, किस प्रकार से वो करता है। जब इसके बारे में हम अध्ययन करते हैं कि वो कहाँ पे अपनी इंडस्ट्री को इस्टेब्लिश करता है, क्या-क्या चीज़ें देखता है चारों तरफ, चूँकि हम, हम लोग अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं तो इसमें अध्ययन करना हमें आवश्यक है कि इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक्स में हमें इसे पढ़ना जरूरी है कि कहाँ पे वो इंस्टॉल करेगा कंपनी। तो इसी फैक्टर्स को, तो कौन-कौन से फैक्टर्स जो उसके स्थानीकरण में अर्थात स्थान निर्धारण में इंडस्ट्री के इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, जो उसके कारक हैं। देखिए ये मतलब कितने लोग इन्वॉल्व हैं, कितने, कितनी चीज़ें इन्वॉल्व हैं उसके स्थानीकरण में, उसको हम इसमें देख सकते हैं। इसको इंग्लिश में बोल सकते हैं इंडस्ट्रियल लोकलाइजेशन एनालिसिस, ठीक है। अब there have many factor, how many factor involve in this industrial localization analysis, we have to consider about that. After then we have to uh, consider uh, his uh, theoretical background, ठीक है। So there are two factor we have to uh, discuss uh, there. अगर आप <laughs> दो चीजें हैं, दो चीजों के आधार पर हम इसको देख सकते हैं, या तो हम इसके कारक और घटक के आधार पे, मतलब कितने कारक इन्वॉल्व हैं, how many factor involve to to analyse of industrial localization. तो इसके ये भी हमें देखना है कि कितने कारक हैं, इसे को घटक बोलते हैं, फैक्टर्स को। सिद्धांत को फिर हमें देखना है कि थियोरेटिकल बैकग्राउंड क्या है, थियरी के रूप में वो देखेगा देखेगा क्योंकि थियरी मान लीजिए पूरा वैज्ञानिक विश्लेषण पर आधारित होती है, तो उसमें अगर आप वो अगर हमें संस्तुति देती है, आश्वासन देती है, तो हम कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो परीक्षण के आधार पे थियरीज आती हैं। अब देखिए दो तीन चीजें हैं, सबसे पहले हम कारक को देखेंगे, फिर थियोरेटिकल बैकग्राउंड देखेंगे, हाउ मेनी फैक्टर इन्वॉल्व। तो there are many factor, but we have been consider today in that industrial localization factor, we have to consider only economic factor, okay. And there are many factor. In economic factor there is a physical factor, economic factor also, and there social factor. इसको हिंदी में बोल सकते हैं कि यहाँ पे तीन कारक इन्वॉल्व हैं। सबसे पहला है भौतिक कारक, दूसरा है आर्थिक कारक और तीसरा है सामाजिक एवं संगठनात्मक कारक, ठीक है, सोशल एंड ऑर्गेनाइजेशन फैक्टर। तो इन सारी चीज़ों के मदद से हम देखेंगे, ठीक है, कि इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल का स्थानीकरण विश्लेषण या लोकलाइजेशन एनालाइज कैसे करें, ठीक है। सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं, फिर एक एक करके हम देखते हैं इसमें। तो सबसे पहले हम देख लेंगे उसमें भौतिक कारक क्या है। भौतिक कारक, फ़िज़िकल फैक्टर। तो अगर हम पहला देखेंगे वो है भौतिक कारक, ठीक है। तो इसमें कई चीज़ें, इसमें हम उपलब्धता को देखते हैं। इसमें हम क्या देखते हैं, सीधे तौर पे अगर आपको कहीं भी ऑप्शन में अगर मिले उपलब्धता, ठीक है, तुरंत आप भौतिक कारक पे आप उसे टिक करिएगा, क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है इसमें ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो उपलब्धता में सबसे पहला क्या है, संसाधनों की उपलब्धता। में भी आप ऐसे ऐसे कर सकते हैं कि कच्चे माल की उपलब्धता, कच्चे माल की उपलब्धता, ठीक है, सब उपलब्धता हम इसके बगल में ऐसे लिख दे रहे हैं उपलब्धता। दूसरा श्रम, श्रम की उपलब्धता। तीसरा हम ले सकते हैं परिवहन सुविधा, परिवहन सुविधा, परिवहन सुविधा आप समझ रहे हैं। चौथा है वित्तीय सुविधा, वित्तीय सुविधा की उपलब्धता। पांचवा हम ले सकते हैं कि ऊर्जा, ऊर्जा साधनों की उपलब्धता। छठा, अब ऐसे बहुत हैं, बहुत सारी चीज़ों की उपलब्धता है, आप इसको किताब से पढ़ लीजिएगा, इतना बहुत है अगर आप रिटर्न लिखते हैं तो इत्यादि यहाँ पे लिख सकते हैं। अब इसके अलावा हम देखेंगे दूसरा कारक देखेंगे, भौतिक नहीं आर्थिक कारक। इसमें कुछ नहीं है सर, इसमें केवल जो जिन चीज़ की उपलब्धता है उसी के रूप में वायबिलिटी देखेंगे कि क्या वो उचित दाम पे हमें मिल रहा है कि बहुत अधिक महँगा है। ये भी इसके स्थानीकरण को प्रभावित करेगा, क्योंकि अगर अधिक, देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर अधिक दाम पे मिल रहा है it means what there have a centralisation of industry, वहाँ पे केंद्रीकरण की जो नेचर है वो मौजूद है। जब केंद्रीकरण की नेचर मौजूद है इसका मतलब कंपटीशन हाई है, जब कंपटीशन हाई है तो वहाँ पे कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा, ठीक है। और कंपटीशन हाई होने के कारण इसके जो आर्थिक मूल्य है उसमें वृद्धि होगी, इस, लेकिन उस तो उस स्थिति में कोई निवेश नहीं करेगा, तो ये भी आ, मतलब प्रभावित करती है। सबसे पहला हम देख लेंगे कच्चे माल की, कच्चे माल का मूल्य, क्या कच्चे माल की जो जितना पैसा खर्चा हो रहा है वो कम है या ज़्यादा है। श्रम का मूल्य हम देख सकते हैं इसमें, या लागत देख सकते हैं, हम ऐसे इसको लागत बोल सकते हैं, ठीक है, लागत या श्रम की लागत, ठीक है, परिवहन सुविधा की लागत, वित्तीय सुविधा की लागत, ऊर्जा साधनों की लागत। अब इसके अलावा इत्यादि हम कुछ और सकते हैं, बाजार संरचना, चूंकि बाजार संरचना हम इकोनॉमिक्स के अंदर पढ़ते हैं तो इसीलिए बाजार संरचना हम देख सकते हैं, इसमें आ सकता है, ठीक है, इत्यादि।
इत्यादि factor involve in economic factor to to analyse industrial localisation. तो इन सारी चीज़ें इन्वॉल्व हैं। अब हम देखते हैं सामाजिक और संगठनात्मक कारक, सोशल एंड ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर, ठीक है। सोशल एंड ऑर्गेनाइजेशन फैक्टर में हम कई चीज़ों को देख सकते हैं। सामाजिक हम देखते हैं इसमें, सामाजिक और उसके अलावा संगठनात्मक। तो इसमें होता क्या है सामाजिक में, ठीक है। सामाजिक में हो सकता है जैसे मान लो शिक्षा, शिक्षा हो सकता है, ठीक है, शिक्षा हो सकता है कि वहाँ पे शिक्षा सुविधा है कि नहीं। मान लीजिए कोई भी काम करने आएगा, स्किल्ड लेबर होगा, लेबर तो दोनों प्रकार के आएंगे, तो स्किल्ड लेबर होगा तो भैया कैसे पढ़ाएगा। नॉन स्किल्ड भी पढ़ाना चाहते हैं कि हमारा बच्चा बुद्धिमान हो, फिर I S V S बने थोड़ा सा, ठीक है, तो वो भी तो आप चाहते हैं कि बढ़िया शिक्षा की व्यवस्था हो, तो वहाँ पे बढ़िया शिक्षा की व्यवस्था हो, ये भी इसको फैक्टर को इन्वॉल्व करता है। पेय, शुद्ध पेयजल हो, शुद्ध पेयजल की सुविधा उपलब्ध हो वहाँ पे हो, ठीक है, शिक्षा है, शुद्ध पेयजल है, हॉस्पिटल हो, हॉस्पिटल हो, हॉस्पिटल की सुविधा उपलब्ध हो, इत्यादि फैक्टर काम करते हैं। संगठनात्मक कारक में देखिए श्रम संगठन, श्रम संगठन भी इसके इन्वॉल्व में भागीदार है। क्यों? क्योंकि श्रम संगठन अगर हो जाएगा, मजबूत होगा वहाँ पे, तो अगर मतलब कहीं भी अगर आएगा, वो किसी भी इंडस्ट्री में जाएगा, पूरे संगठन के साथ जाएगा, तो क्या कहेगा, वो कहेगा कि हमको जब सबको पाँच पाँच सौ रुपया रोज मिल रहा है तो हमको एक हज़ार चाहिए, नहीं तो नहीं करेंगे। अब चूंकि पूरा श्रम संगठन तो कोई नहीं करेगा, तो ये भी कंपनी को प्रभावित करेगा, इससे भी वो बैकवर्ड होगी, पीछे जाएगी, नहीं बैठ स्टेब्लिश करना चाहिए, ठीक है। दूसरा किसान संगठन, ठीक है, किसान संगठन क्या हो सकता है, जैसे मान लीजिए किसान जो भूमि वगैरह दे रहे हैं या कच्चा माल है, मान लीजिए कच्चा माल किसानों से लिया जा रहा है, अब कच्चा माल किसानों से लिया जा रहा है, वो भी अपने रेट को हाई बोल रहे हैं कि हम अगर देंगे तो सब लोग देंगे, नहीं तो नहीं देंगे, और सब लोग देंगे तो एक एक निश्चित कीमत पे देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। इसके इसके अलावा एक चीज़ और हो सकता है कि वो ज़मीन के मामले में भी, ज़मीन के मामले में भी कहें कि भैया हमको जितना सब जगह चल रहा है उससे हमें अधिक चाहिए, और सब लोग बोल रहे हैं जितने लोगों का ज़मीन है इंडस्ट्री बैठाने में, वहाँ पे मतलब जितना ज़मीन ले ले रहा है इंडस्ट्री, मान लीजिए दस बीघा ले रहे हैं तो दस बीघा में जितने लोगों का ज़मीन है वो सब बोल रहे हैं कि नहीं हमें सबसे ज़्यादा पैसा चाहिए, जितना मिल रहा है आने की तुलना में हमको अधिक चाहिए, तभी हम बैठाने देंगे, नहीं तो नहीं। तो ये सारे फैक्टर there are many factor involve. तो इन सारी चीज़ों को अगर आप लिखेंगे या देखते हैं तो किसके अंदर आते हैं, सामाजिक और संगठनात्मक कारक के रूप में इन्वॉल्व होते हैं। I hope इसी को हम घटक भी बोलते हैं, ठीक है, फैक्टर कोई घटक बोलते हैं, फैक्टर कोई कारक बोलते हैं। I hope आप लोगों को पूरी पूरी तरीके से, पूरी शिद्दत से समझ में आई होगी। इसके अलावा अब, अब अगले वीडियो में हम बना रहे हैं कि उसके निर्धारण में जो सैद्धांतिक विश्लेषण किया गया है, वेबर की थियरी है, सार्जेंट फ्लोरेंस की थियरी है, तो आप ऐसे बने रहें, ठीक है। आप इसमें मैनेजमेंट क्लासेस में भी आप इसको देख सकते हैं, वैसे मैनेजमेंट क्लासेस में भी ये प्रबंधकीय अर्थशास्त्र में भी इसका उपयोग है, ठीक है। उसके अलावा औद्योगिक अर्थशास्त्र में तो जाहिर सी बात है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, वंदे मातरम।